येस, गुडे स्टुडेंट्स, हमने पिछली क्लास में स्टार्ट किया कल दी कंपनी जट टूथाउजिन थर्टीन पिड़ आपको बताया गया कि कंपनी जट टूथाउजिन थर्टीन एक ऐसा एक्ट है जो फेजिस में आया मतलब एक दम से ये एक्ट एप्लिकेबल नहीं हुआ ये फेजिस में ये जो एक्ट है वो आया धीरे धीरे सो अब इसके बारे में ज़रा सुनेंगे कल हमने कंपनी की डेफिनेशन पड़ी सेक्शन टू क्लास ट्वेंटी कि कंपनी क्या होती है कंपनी means a company that is incorporated under this act और under any previous company law उसको हम क्या कहते हैं कंपनी क्याते है बट कंपनी को features की terms में define किया प्रफेसर एलेज हैने ने जो कल हमने पड़ा कि कंपनी is an artificial person created by law जिसको किस ने जनम दिया law ने जनम दिया law ही मारेगा बेटा कंपनी को कंपनी को law ही create करता है law ही कंपनी को end कर सकता है members के मरने से company नहीं मरती बेटा एक company के मान लीजिए seven members है सातों मर गए तो भी बेटा company जिन्दा रहेगी company has a perpetual succession members आते रहते हैं members जाते रहते हैं but company will continue forever जब तक कि उसको law के द्वारा दिये गए procedure के accordingly wind up नहीं कर दिया जाता बंद नहीं कर दिया जाता तब तक company चलती रहती है company के कुछ features आप जानते हैं that is voluntary association की कुछ लोग मिलकर बनाते हैं private limited company में कम से कम दो और public limited के अंदर कम से कम seven persons जो हैं वो होने चाहिए registration होने से ही company का जनम होता है यह company का certificate of birth है certificate of incorporation is date of birth certificate of the company company का एक unique feature है बेटा कि it has you can say कि it has separate legal entity law की नजरों में company की एक separate पहचान है company अपने नाम पे asset लेती है company अपने नाम पे liabilities इंकर करती है company दूसरों को see you कर सकती है even members को see you कर सकती है ठीक है और members जो है वो company को see you कर सकती है और outsiders भी जो है वो company को see you कर सकते है यह बाते बेटा हमने पढ़ी next बेटा यह बात case पढ़ा एक बहुत important case लो that is salmon versus salmon and company limited जो यह separate legal entity के बारे में सारी बातचीत आती है ना यह basically कहां से आती है यह salmon versus salmon and company limited case इसी चीज को propound करता है इसी चीज को आगे बढ़ाता है then बेटा हमने बात करी limiter liability की कि हमारे देश में unlimited liability की company बनाना बिल्कुल आपको allowed है आप लिमिटर liability की company बना सकते हैं बट कोई person बनाता नहीं है बेटा क्यों बनाएगा कोई person जब आपको limited liability का option मिलता है then why you will form a company with unlimited liability so कोई unlimited liability की company हमारे देश में नहीं है हमारे देश में जितनी companies हैं पहले भी जो थी वो सारी के सारी with limited liability जो हैं वो ही next बिटा हम बात कर रहे थे किस चीज की perpetual succession मैंने बताया members आते रहते हैं members जाते रहते हैं share change hands करते रहते हैं पर उससे कोई फरक नहीं पड़ता company goes on forever company चलती रहती है ये पढ़ना है बिटा आज हमने कुछ और features और limitations पढ़ेंगे कि company form of organization के सिरफ plus नहीं है कुछ negative points भी है कुछ limitations भी है that we will discuss today वो आज discuss करें लो बेटा start कर रहे हैं हमारा topic आज का that is share capital company की जो share capital होती है this is divided into shares of equal value ये बिल्कुल ऐसा है मैं आपको explain करता हूं कैसे इदर देखेंगे बेटा ये company की share capital है this is say share capital of a company ये company की share capital है इस share capital it is just like cake ये cake की तरह है इसको जैसे हम equal equal proportion में जैसे pastries में बांट देते हैं वैसे बेटा company की जो share capital होती है उसको equal portions के अंदर shares में बांट दिया जाता है फर्क सिरफ इतना होता है कि pastry हम एक केक से 10, 12, 15, 20 बनाएंगे लेकिन यहां पे it may be in lakhs और it may be in crores कि crores में काट दिया जाता है सो कई बार एक word आपको सुनने को मिलता है that is called allotment एक word आपने सुना भी होगा पहले और वैसे भी सुनने को मिलेगा that is allotment allotment का मतलब क्या होता है the act of act career act of appropriation act of appropriation कि हम क्या कर रहे हैं जो capital है ना company की उसको appropriate कर रहे है जैसे बेटा कोई बंदा केक काटता है तो उस समय दूसरे सामने वाले परसन जो है वो उसको congratulate करते है happy birthday to you happy anniversary to you something like this so in the same manner जब company अपनी capital को काटती है shares में बांटती है तो बेटा company को एक return होती है आगे पढ़ेंगे अगले levels पे that is return of allotment company को एक return of allotment file करनी पढ़ती है with ROC registrar of companies मेरे बचे मैंने कल आपको बताया भी था कि ROC क्या system होता है कि हमारे देश में company law का system है it goes like this कि सबसे उपर बैठा है ministry of corporate affairs this is ministry of government of India यह government of India की ministry है ministry of corporate affairs पहले बहुत पहले इसको DCA कहते थे department of company affairs so अब DCA नहीं बोलते अब यह बड़ी हो गई है so इसका नाम अब हो गया है ministry of corporate affairs corporate affairs earlier it was department of company affairs it was a department now it is a full-fledged ministry ministry of corporate affairs head होता है इसका cabinet minister जो भारत में Modi सरकार में cabinet minister है then है secretary यह administrative head है secretary ministry of corporate affairs पूरे भारत को 7-8 regions में बांटा गया है वो region का head है that is called regional director उसको regional director कहते है और सबसे नीचे है that is ROCs ROC normal culture यह है बेटा की एक state में एक ROC होता है और कई बर कुछ बड़ी states है उन बड़ी states के अंदर एक state में more than one ROC भी हो जाते है और कुछ छोटी states है तो उसमें एक ही ROC अपना काम चला देता है तो इस तरह से system हमारे देश में चलता है so मैं आपसे बात कर रहा था allotment की allotment का मतलब क्या है an act of appropriation is called what allotment कि कौन काटेगा यह law कहता है कि this is to be cut by board of directors कि यह allotment किसने करनी होती है board of directors मैंने शायद आपको कल यह वाली बात बताई थी कि एक company is an artificial person कि company कौन है artificial person विदोशी टाइम पे आया गरो भुतर एक company that is an artificial company is an artificial person सारी रिदम खराब हो जाती है so company that is an artificial person so artificial person को काम करने के लिए artificial person बोलने को बोल दिया हमने कि इसकी law की तरफ से separate legal entity है यह वाली बात आपने बोल दी बट लेकिन करेगा क्या कुछ भी करना है तो उसको करने के लिए hard mask का बंदा चीए के नहीं चीए so company एक artificial person है इसको काम करने के लिए human agency की जरूरत पड़ती है दो तरह की human agencies है जो company setup के अंदर काम करती है दो तरह की human agency जो जिनकी जरूरत पड़ती है जो company में practically सारा काम कर रहे है एक कौन है इस members जो लोग company को बनाते है इनी लोगों को shareholder कह देते हैं इनी को हम क्या बोल देते हैं owners बोल देते हैं तो these are shareholders, owners, members कुछ भी बोलिये these words are used interchangeably और दूसरी बात आती है that is directors directors company के सही माइने में वो driver है जो company को चलाते है company नाम की गाड़ी जो है, जिस गाड़ी में 100 करोड की गाड़ी है वो गाड़ी में पैसा लगा हुआ है इन लोगों का लेकिन उस company को सही तरीके से उस गाड़ी को सही तरीके से चलाने का काम जो duty है that has been casted on directors, वो company के directors के उपर ये duty cast की हुई है एक company के अंदर 8-10 directors होते है जैसे माल लो एक company के अंदर ए से लेके जे तक सारे directors हैं इनको individually we call them directors but collective name है that is board और board of directors short में आप लो कई बार BOD भी बहुल देते हो board of directors तो ये काम है routine की company की management के सारे काम those are done by directors वो directors करते हैं and कुछ important मामलों के उपर साल में एक साल में इनको भी बुलाया जाता है journal meetings होती है ये लोग जो मिलते हैं उस meetings का नाम होता है journal meetings journal meetings journal meetings इनकी जो meetings होती है board की board meeting board meeting लो बेटा जी अब मैं बात कर रहा था आप से उसी topic पर वापिस चलते हैं कि share capital company की जो सारी share capital है it is divided into certain specific number of shares units of equal value सब share बराबर amount के होंगे यह जरूर है जिस किसी के पास जादा पैसे किसी ने invest करने है that person will take more shares मैंने कम invest करने है then I'll be taking 100 share 50 shares आपको जादा invest करने है you may take 5,000 share 10,000 share 1 lakh share वो आप ले सकते हो company के अंदर next is transferability एक sole proprietor partnership जब काम करती है बेटा तो उसमें बहुत बड़ी problem है कि sole proprietor अपना business ना without loss of money नहीं change कर सकता आप कोई भी person है रबना करें किसी को किसी का अपना business change करना पड़े it is very painful but anyway कि कोई बंदा कोई business करता है तो आप ये लगा के चली करियाने की दुकान करता है और वो कहता मैं करियाने की दुकान बदलना चाहता हूं और कपड़े की दुकान करना चाहता हूं तो बैटा मैं आपको बता दूँ उसका जो करियाना है ना वो उसको बहुत कम दाम पर बेचना पड़ाईगा किसी को दुकान का सारा सेटप बदलना पड़ता है करियाने की दुकान के लिए अलग सेटप है अलग तरह के बिंद्स लगते हैं और जो कपड़े की दुकान है उसके लिए अलग तरह का सेस्टम चलता है अलग लग लोगों से उसको बहुत मुश्किल काम है without loss of value आप कोई भी नया काम शुरू करोगे तो उसमें शुरू में आपको कुछ initial cost इंकर करनी ही पड़ेंगी जो की बड़ा मुश्किल काम है कि आपने कोई sole proprietor ने अपना काम बदलना है partnership के लिए बड़ा मुश्किल है कि आपने partner change करने है तो असान नहीं होता कि change करना है लेकिन company में मान लो आपने company में पैसे invest किया हुए अब मान लीजिए आपने बजाज auto के shares लिए हुए तो this means your money is invested into you can say की auto sector ये bikes वगेरा के अंदर, scooter वगेरा के अंदर, बजाज के अंदर आपने ये पैसा invest किया हुए अब मेरे बचे मान लीजिए बजाज auto में अब पता लगा आपको की राहूल बजाज ने राहूल बजाज is the head of you can say की managing director of ये बजाज ग्रूप और उन्होंने क्या कर दिया, मेरे बचे आज resign कर दिया, ये खबर है अब उन्होंने resign कर दिया, तो इस बात से मान लो आपको लगता है कि राहूल बजाज जो है जब तक head कर रहा है, तब तक organization बहुत बढ़ी है और जिस दिन राहूल बजाज नहीं है, तो then I am not interested in बजाज autos more तो आप बजाज autos में interested नहीं है तो घबरानी की क्या बात है, राहूल बजाज ने छोड़ दिया, तो आप भी छोड़ दो share क्या दिक्कत है, आप वो share निकालो पैसा, आपको motor sector में ही लगाना है तो आप बेटा जी वो share iSher motor में लगा दीजे, आप वो share लगाना चाहते हैं आप hero में लगा दीजे, कहीं भी लगा दीजे, और अगर आप sector भी change करना चाहते हैं आपने का नहीं भई, मैं तो ITC के अंदर लगाऊंगा, ठीके, ITC के share खरीदूँगा, मैं गुदरिच के share खरीदूँगा, मैं हिंदुस्तान, Unilever के share खरीदूँगा, खरीद लीजी, कोई दिक्कत नहीं है तो यह जो चीज है, company form of organization के अंदर, कि आप जो investor है न, वो अपना interest बदल सकता है वो अपनी requirement के accordingly, अपनी सोच के accordingly आगे बढ़ सकता है, यह feature किसी और form of organization में आपको इतनी असानी से नहीं मिलता तो company में share transferable है, कोई भी person अपने share transfer कर सकता है अब इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको knowledge और दूँगा, कि वो क्या चीज है, वो देखेंगे इधर पिटा मैंने बताया, हमारे देश में जितनी companies हैं, हम उनको दो ही हिस्सों में बाढ़ते है पूरे companies act में जितनी भी companies है ना, दो ही तरह की है इधर इस आर private limited companies, और बेटा public limited राधर public limited की definition ही यह होती है, कि if your company is not a private limited company then your company is public limited company so this means, हमारे देश में मानलो आपने कोई company बनाई private limited company के अंदर share transfer हो जाते हैं ऐसा नहीं है कि private limited company के अंदर share transfer नहीं होते हैं but बेटा इसमें ना कुछ restrictions का होना लाजमी है restrictions का होना लाजमी है, mandatory है बेटा कि कुछ restrictions होएंगी ही होएंगी freely transferable नहीं होते हैं private limited company के share freely transferable नहीं होते मतलब आप जब चाहो जिस मर्जी को बेच दो, it is not like that प्राइवेट लिमिटेड कंपनी is just like a private party, और private party के अंदर बेटा कुछ restrictions, like कोई dress code की restriction होना, या किसी और तरह की restriction होना, कोई limitation आप लगा सकते हो, private party में ये थूड़ी है कि कोई भी person आ जाएगा, आप बाहर लिख सकते हो, right of admission, reserved, वो आप कर सकते हो private limited company में, तो करने भी ज़र transfer का right क्या होगा, restriction होगा, like मैंने कोई company बनाई, से मानलो एक हमने company बनाई, ABC, ABC, plastics, private limit है, अब ये company जतिन बंसल ने बनाई है, अपने दोस्तों के साथ मिलकर बनाई है, तो मैं इसमें कल को भी ये condition लगा सकता हूँ, किसी भी तरह की, कोई भी condition, हमारी company के articles of association होते हैं, that is rules for internal management, ये हमारी company के rules for internal management है, मैंने ये company बनाई है, और मैं इसमें ये rule articles में लिख दूँगा, कौन से वाली बात, कि share तो transferable होंगे, but share transferable होंगे at the rate, धान से सुनेंगे, share transferable होंगे, मैं कोई भी example दे रहा हूँ आपको, कि share transferable होंगे at a rate to be decided by, at a rate to be decided by board of directors of the company, जो board of directors share का rate decide कर देंगे, उस पे होंगे, मैं इसमें और कहानी डाल सकता हूँ, मान लो इस company का नाम है A, B, C की बजाए, agarwal plastic private limited, तो I can put the condition, कि इसमें जो बंदा member बनेगा, that person must be an agarwal, वो agarwal होना चाहिए, means अगर वो बनिया नहीं है, agarwal नहीं है, then share उसके नाम प 100% valid, 100% valid, you can say की restrictions, यह मैं लगा सकता हूँ, कोई मुझे यह नहीं कह सकता, कि why you are imposing such restrictions, अरे भई, private company है यार, हम अपनी जरूरतों के अनुसार बना रहे हैं, जनता के लिए नहीं बनाई हम नहीं है, यह हमारी जरूरतों के लिए बनाई हुए, जैसे हम बनाना चाहें, वैसी बना सकते हैं, restrictions को law सिरफ यह कहता है, कि restrictions को लगाना mandatory है, what sort of restrictions, that is up to board of directors, कि वो क्या अपनी company में, articles में decide करते हैं, जो restrictions वो लगाना चाहें, they can impose, public limited company के जो shares होंगे, these will be freely transferable, इन में कोई दिक्कत नहीं होती, यह freely transferable होएंगे, अब मान लो, आगे नहीं मैं आपको थोड़ा सा और explain करने की कोशिश करता हूँ, फिर आपको बात समझ में आएगी, वेट कीजिए, बेटा, कि private limited company है, then public limited, public limited के अंदर ना आगे दो तरह की companies बन जाती है, बेटा, एक है लिस्टर, लिस्टर कंपनी, दोजार, लिस्टर on any recognized stock exchange, और एक है unlisted, कि जो लोगों ने, यह बिल्कुल private limited की तरह ही है, कि लोगों ने अपने घर पे बनाई हुई है, यह companies public limited, public के पास नहीं गए, यह companies ने public से क्या किया है, पैसा उठाया बेटा, इन्हों ने public से पैसा नहीं उठाया private placement करिए, private placement होती है, कि जो circle में लोग तुम्हें जानते करते हैं, उन लोगों के पास जाते हो, और पैसा उठा लेते हो, यह private limited वाले, यह भी क्या करते हैं, यह भी private placement करते हैं, private placement करते हैं, but they don't go to public, but यह बिल्कुल नहीं है, अक्सर बच्चों की यह सोच होती है, कि जो public limited companies हैं, उनके share जनता के पास होते हैं, हमारे देश में 4 लाग के करीब public limited companies हैं, उन में से listed सिरफ 5500 हैं, ठीक है, so you can now just see, कि यह percentage term में भी 1.5% companies हैं, सिरफ जो listed है, पूरे देश में अगर मान लो 14 लाग companies हैं, तो देश में listed कंपनियों की संक्या just 5500 है, अगर आप practically करके देख होगे, तो it comes to less than half percent, कि half percent company भी हमारे देश में listed नहीं हैं, ठीक है, तो एक मिनट में आपको time दोगा, जो आपने पूछना होएगा, तो share transferability की बात हो रही है, कि shares of a company are movable property, ये movable property हैं, and can be transferred, और उनको transfer किया जा सकता है, from one person to another, कैसे, किस तरीके से ये transfer हो सकते हैं, उसका ज will be provided in the articles of association of the company, share transferable है, but these are not negotiable instruments, ये अभी आपने नहीं देखना है, अब share transferability, बिटा ही, कितना बड़ा feature है, आपको मैसमूस होता है, मैने अभी आपको example दी, कि इस group में I want to invest, then you may invest, if you want to change it, you can change it anytime, आपको कोई किसी से permission approval लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बताया मैने, कि private limited companies के case में, certain restrictions are placed on the right of member to transfer its shares, and ये होना mandatory है, जब आप private limited company की definition पढ़ोगे, then you will understand this, कि क्यों restrictions का होना mandatory है, कि private party में अगर restriction कोई नहीं, तो बिटा वो private party रहेगी कैसे, आप सोच के देखिएगा, आपको पता लगेगा, ठीक है, कि कोई आप function कर रहे हो, एक कोई भी यहाँ पे कोई भी hotel, कुछ भी ले लो, किसी भी जगह के उपर, आप Marriott में बैठे हैं, JW Marriott में आप party कर रहे हो, ठीक है, party कर रहे हो, और वहाँ पे उन्होंने आपको एक hall दे दिया, कि this is for your birthday party, अब वहाँ पे पता लगे, लोग अभी भी बाहर से, लोग जो है, वो आई जा रहे ह और वो जाई जा रहे हैं, कोई आके बैठ गया, कोई और कर गया, यहाँ पे तुमारी party स्टेज लगया, यहाँ पे तुमारी party चल रही है, तो मुझे बताओ, how it is your private party, यह तुमारी private party कैसे होई, जब कोई भी जनता का बंदा उसमें आ सकता है, कोई भी जनता का बंदा उस भी कहीं पे रस्ते में रोक ले और क्या बोले, इनको भी आने दो जी, उनको भी आने दो, then how it is chartered taxi, वो तुमारी taxi कैसे हो गई, वो तो फिर कोई भी किसी के लिए भी taxi रुख जाएगी, उस चीज के लिए, so private नहीं आप वो कहला सकती, private तभी कहलाएगी, जब उसमें some sort of restrictions will be there, यह होनी mandatory हैं, आगे detail में आएगा, जब यह definition आएगी, तो, next step बेटा, separation of ownership and management, यह क्या चीज है, मैंने आपको आज भी बताया, और यह हमने कल भी यह पढ़ा था, कि एक company artificial person है, लाखो लोग बेटा, इस company में क्या कर सकते हैं, invest कर सकते हैं, मैंने कल भी आपको यह वाल public है, private company के अंदर, जो number of members हैं, वो minimum जो है, that is 7, लेकिन अगर max बोलोगे, तो that is 200, यह भी limit है, कि 200 से जादा member नहीं हो सकते, private limited company में, public limited company में minimum है, minimum है 7, एक मिंट यह दर 2 आएंगा, 2 आएगा, गल्त लिख दिया मैंने, 2, 2, कल बताया भी था, और इसमें minimum आगया 7, और जो max है, there is no limit, कोई limit नहीं है, अगर आपकी company listed होती है, जैसे मैंने अभी बताया कि private, public limited में, तुमारी company क्या हो सकती है, लिस्टर भी हो सकती है, तो बिटा, ऐसी company में तो आप यह लेके चलो, अब जैसे Reliance Industries Limited जैसी company है, National Thermal Power Corporation जैसे, बहुत सी companies हैं, मैं जस एक दो के नाम लिख रहा हूँ, तो इन companies में जो members हैं ना, बिटा, those are, members are in crores, crores में हैं बिटा, member, लाकों में भी नहीं हैं, crores में member हैं, अब जिन companyों में, लाकों में, करोडों में member हों, तो हम यह वली बात कर रहे हैं, कि यह कितना बड़ा feature है, कि आप, उसमें possible है, क्या कि ओनर जो हैं, वही management को चलाएं, is it possible कि owner जो हैं, वही management को चलाएं, क्योंकि members जो हैं, they are owners, and they are in crores, तो करोड एक गाड़ी है, मानलोर Lines Industries निम्टर नाम की एक गाड़ी है, ठीक है, उस गाड़ी के अंदर करोडों लोगों का stake है, तो क्या करोडों लोग उसका steering पकड़ के चलाएंगे, फिर चल पड़ी गा करते हैं, कि इसको, वो directors को point करते हैं, and directors के हाथों में company की backdoor जो है, वो swap दी जाती है, कि directors will run the company in the best possible manner, और अगर आपको ये महसूस हो members को, जब general meeting में वो आते हैं, कि ये तो ठीक नी चला रहे हैं यार company, तो then they may change them, आप इनको change कर सकते हो, तो वहाँ पे अपना role वो play करते है ये सब कुछ सीए final में, ये सीए intermediate level पे, आप लोग अगले level पे इसको पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ना, ना ही बीच में कहीं book में ये चीज़ें आनी हैं भी, ठीके, अभी सिर्फ क्या चीज़ें आनी है, ये बताना है मैंने आपको, कि separation of ownership and management, ownership and management company में, अलग-लग हाथ में भी हो सकता है, मैंने ये नहीं कहाँ आपको, कि होता ही होता है, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है, अब जैसे हम एक बात company बनाते हैं, आपको पता लग जाएगा कैसे, अमाल लीजे, मैंने यहाँ पे company का नाम लिखा था, अगरवाल plastic plastic कहां पे लिखा था, एक सेकिट, ये र दोस्तों के साथ मिलकर, A, B, C plastics limited बना दी, so now this is a public limited company, इसमें minimum जो number of members होंगे, that will be 7, आपको बताया, 7 होंगे, तो साथ दोस्त मेंने अपने क्या कर लिए, इकठे कर लिए, ये मेरे साथ दोस्त हैं, जिन्होंने मिलकर हमने company बना ली, तो अब हमने जरूरी थोड़ी है, these are members Owners, Shareholders, हाना ये, तो जरूरी थोड़ी है कि बाहर से ही बन्दे आपने लेके आने हैं, जिनके हाथों में आपने directions आपनी, ये अपने में से भी choose कर सकते हैं, कानलो जी हम B को चुनते हैं, हम E को चुनते हैं, हम G को चुनते हैं, इन तीन बन्दों को हम company में क्या लगा देते हैं साथ में, director भी लगा देते हैं, कि लो भाई साब, आप company में क्या लग गए हो, director भी लग गए हो, इन तीनों को ही मिला कर, अब हम company में क्या बोल देंगे, B, O, D, that is board of directors, so ये company के board of directors लग गए हैं, ये साथ बंदे कौन हैं, member हैं, इन साथ के बीच में से, B, E, and G, ये ती इनों कौन हैं, they are directors of the company, ऐसा कोई law ने मना नहीं किया, कि जो owners हैं, they cannot be directors, अब alliance industries limited में, मुकेश अंबानी जो है, वो कौन है, सबसे बड़ा shareholder है, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा shareholder है, बेटा वो, shareholder है, तो मतलब कौन है, member है company का, जैसे हम लोग member है, मेरे पास भी share airlines के, तो उसके पास भी है, मुकेश अंबानी के पास, लेकिन फार्क ये है, मुकेश अंबानी के पास सबसे बड़ा member है, वो company के सबसे ज़्यादा share लेकर बैठा है, अब मेरे पास, अगर मालो 100 share होगा, तो मुकेश अंबानी के पास कितना share होगा, हो सकता है, 10 करोड share हो company का, इतने share लेकर बैठा है वो तो company के जो member है वो उसको ही क्या बना देते हैं चूज कर लेते हैं कहता भाई साब आप ही को हम company का क्या चूज कर रहे हैं MD जैसे directors के बीच में से एक को क्या choose कर लेते हैं MD उस तरीके से आपको MD बनाया जाता है और जो दूसरे member हैं कोई बाहर से professional है उनको भी hire कर लेते हैं वो professional को कंपनी क्या लगाया जाता है director तो ऐसे company में वो बहुत से कोई member के, कोई और member है company के अंदर, उस member को भी क्या लगाया जाता है, director ऐसे करके, बेटा जी, company का क्या बन जाता है, board बन जाता है, और भी director आएंगे क्योंकि उसके पीछे एक और law है, जो आपको पता होना चाहिए, मैं बता रहा हूँ हमारे देश में जब हम बात करते हैं बेटा, public company की public company, फिले private लिख लिजए, हमारे देश में जब हम बात करते हैं private limited company की private limited company में members की बात तो आपको पता लग गई है, कि minimum members कितने होने चाहिए 2, maximum members कितने होने चाहिए 200, एक है directors, आपको बताया न, directors भी तो होने चाहिए, तो law उसमें कहता है, minimum members minimum directors कितने होने चाहिए, 2 ये भी 2 directors होने चाहिए, maximum के उपर एक और चीज़ है, CA final में पढ़ेंगे, that is 15 directors, but लिखना नहीं है, ठीक है, क्योंकि आज की rate में उसको बढ़ाया जा सकता है अगर company चाहे, तो resolution पास करके, उसको बढ़ा सकती है special resolution पास करके, अभी आपने नहीं सुनना वो, then है बिटा, public limited public limited company के अंदर members भी हैं, public limited company के अंदर भी directors होते हैं, members आपको पता लगी गए हैं, minimum कितने, 7, max कितने, no limit, कोई limit जितने मर्जी रख लो, और पुतर, directors के case में, इसमें जो minimum director required हैं, that is 3, that is 3 directors, कि आपको 3 director रखने पढ़ेंगे, so इसलिए मैंने ये वाली बात यहां पे लिखी थी, जब मैंने ये मुकेश अंबानी वाली company के बारे में यहां पे बात करी, कि आपको कम से कम, Reliance Industries Limited is a public company, तो आपको कम से कम कितने director रखने पढ़ेंगे, 3 director तो रखने ही पढ़ेंगे, इससे जादा रख सकते हो, कम नहीं रख सकते हैं, Private Limited में कम से कम 2 director जो हैं, वो रखने पढ़ेंगे, तो हम ये company के features पढ़ रहें, so management of a company is vested with the elected body of shareholders called board of directors, कि ये elect करते हैं, किसको elect करते हैं, board of directors, once the management is vested with the board, shareholders can interfere in day-to-day management, shareholders cannot interfere in day-to-day management of the company, आपने अपनी company की बागदोर, किसके हाथों में सौंब दी है, that is in the hands of board of directors, अब आप ये नहीं काम कर सकते, कि भई हाँ जी रोज आ जाओ company के अंदर कि मैं तो shareholder हूँ, जी मैं ये करना चाहता हूँ, company गुसने भी नहीं देती shareholder को अंदर, ये मैं आपको बता दू, कि company के अंदर interfere करना तो बहुत दूर की बात है, वो कहते, day-to-day affairs में आप बीच में participate नहीं करोगे, कोई board की meeting हो रही हो, आप बड़े shareholder हो, लेकिन मान लो, आप director appointed नहीं हो, बीच में, और आप आकर बोलो कि काता, मैं बीच में बैठना चाहता हूँ, बैठने भी नहीं देंगे तुम्हें company वाले, किस capacity में बैठना चाहते हो, किना shareholder, ये meeting की किसकी है, members की meeting नहीं है, ये meeting की किसकी है, directors की meeting है, and you are not director, तो इसलिए आपको वहाँ बैठना allowed नहीं, normal rule है बिटा जी, कि एक company जो जो काम कर सकती है, practically वो सारे काम, almost, कौन कर सकता है, board of directors कर सकते हैं, definitely, कुछ restrictions हैं, कि वो काम board नहीं कर सकते हैं, उसके लिए उनको members को बिलाना पड़ेगा, members की meeting आएगी, पता लगेगा, जब आएगा, अभी ने tension बाएगा, बिटा हमारा काम पता है, क्या होता है, आप थोड़ी सी बात समयना, ये ना समुंदर हैं, ये जितने भी laws हैं, ये जितने भी subjects हैं, ये सब समुंदर हैं, सी, हम लोग ना, आप लोगों को इस सी पे लेके भी चलते हैं, कि बैसे तो आपको ये swimming pool में हम क्या कराते हैं, swimming कराते हैं, बट लेके जाते हैं, बीच बीच में समुंदर में लेके जाते हैं, बट जब लेके जाते हैं, तो बाजू पकड कर लेकर जाते हैं तो बीच पर लेकर जाते हैं हम आपको बीच पर ले जाकर समुदर दिखा देते हैं और वापस ले आते हैं then you enjoy it, you understand it ठीके? अगर आप बीच में चले गए ना बिटा आपको बताओं, बीच पर जाना yön, बीच में नहीं जाना, बीच में चले गए न, तो शायद वापिस ना आपाए कोई बच्चा, तो ये दिक्कत हो जाती है, तो इसे लिए हमारी ड्यूटी होती है, कि हम बाजू पकड़कर लेकर जाते हैं, और बाजू पकड़कर वापिस ले आते हैं, कि देख लिया सी, क्योंकि आप सोचके देखो, जो सब्जेक्ट में आपको बुरू रहा हूँ, कि आपको तीन लेवल पर पढ़ना है, फांडेशन में पढ़ना है, इंटरमेडियर पर पढ़ना है, सीए फाइनल में पढ़ना है, यही कंपनी जे एक्ट पढ़ना है, एक्ट थोड़ी बदल जाएगा, तो इसका मतलब आपकी नॉलेज की लेवल जैसे बढ़ते जाएंगे, only then you will be in a position to understand it, तो जो जो नॉलेज आपको जब पल्ले डालनी है, जब आपको समझ आनी चाहिए, then it is my duty कि वो नॉलेज आपको उस समय आ जाएगी, ठीके, बागे फिर भी बाद में, once the class is over, I'll give you time कि आप अपने जो डाउट्स पूछना चाहें, you're most welcome, आप पूछ सकते हैं, so, अभी हम बात कर रहे हैं, limitations की, कि सर, company बनाने के सिर्फ प्लसी प्लसे हैं क्या, जैसे कल पूछा था किसी बचे ने, कि company बनाने के प्लसी प्लसे हैं क्या, नई भाईया, company की कुछ limitations भी है, पहली limitation आती है, बेटा, formality, कहता सर, बहुत सी formalities करनी पड़ती है, sole proprietor का काम दंदा आपने शुरू करने, कोई भी काम आप शुरू करना चाहते हो, अभी शुरू कर लो, क्या दिक्कत है, किस से approval नहीं पड़ती है, except a few businesses हमारे देश में, कि आपने शराब का ठेका खोलना है, या कोई ऐसे काम करने, that is a separate issue, जिसके लिए लग से license issue किये जाते हैं, but otherwise आपने कोई काम करने है, आपने का मैं करयाने की दुकान खोलना चाहता हूँ, कपड़े की दुकान खोलना चाहता हूँ, चाए की दुकान खोलना चाहता हूँ, you can do anything, कौन पूछता है आपसे, कौन से license आपको required होते हैं, उसके purpose के लिए, कोई license required नहीं होते हैं, घर पे करना चाहता हूँ, commercial place में करना चाहता हूँ, कर लो, लेकिन बेटा, जब आप company बनाने की बात करते हो, you need to complete a lot of formalities, ठीके, तो company घर पे नहीं बनती, company बनती है, ROC के पास registration करवा के, company बनती है, M.C.A., Ministry of Corporate Affairs के पास registration करवा के, और बेटा, वो बहुत सी formalities आपसे मांगते हैं, बहुत से document आपसे मांगते हैं, जब वो document होएंगे, only then company बनेगी, और ये document के साथ साथ, वो क्या लेते हैं हर चीज़ के लिए, fees लेते हैं, तो इसलिए आपको cost भी incur करनी पड़ेगी, company बनानी बड़ी असान है, अभी company बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, कि company आपने बना ली, दिक्कत शुरू होती है, अब जैसे law है, मैं आपको थोड़ी सी company की formalities बतानी शुरू करता हूँ, तो आपको पता लगेगा की कैसे, पहले तो आप ये लगा के चलो company बनाते समय, formalities required है, बड़ी formalities है, like मैं कुछ हलकी फुलकी लिखता हूँ, आपको idea मिलेगा, आपको अपना memorandum of association बनाना है, articles of association बनाना है, ठीक है, and many other document, कोई declaration set ये, बहुत कुछ बनाना है, कोई चीज CA से बननी है, कोई CS से बननी है, कोई LLB से बननी है, बहुत से document हैं, जो आपको करने पड़ेंगे, cost आएगी बेटा इन सब की, फिर दूसरी बात आती है, company बन गई, हर साल आपको बहुत सी returns फाइल करनी है, ठीक है, तरह तरह की returns है, कोई taxation से संबन्दित returns है, कोई otherwise company law, corporate law के compliance से संबन्दित return है, अगर आपने company को list list करवा लिया, listed करवा लिया, तो आपको से भी जान ले लेगा बिटा आपकी, security and exchange board of India, इतनी requirement बोलता है, कि आप पूरी नहीं कर सकते हैं practically, करो, ठीक, तरह तरह की, कोई company होने के नाते, तुम्हें अपनी annual return हर साल फाइल करनी है, विदारोसी, तुम्हें हर साल अपना क्या करवाना पड़ेगा, audit करवाना पड़ेगा, हर साल क्या करवाना है, audit करवाना है, किस से करवाना है, from a chartered accountant करवाना है, company secretary से audit करवाना पड़ता है, जिसको corporate secretarial audit कहते हैं, corporate secretarial audit, अभी नहीं पढ़ना, under section 204 of the companies, तो वो भी करवाना पड़ता है, कोई company ऐसी है, जिनको cost audit करवाना पड़ता है, cost records maintain करने पड़ते हैं, ये किस से होगा, ये cost and management accountant से होगा, cost and management accountant जैसे CS CS होती है, जैसे cost and management accountant होती है, cost accountant, तो एक कुछ भी नहीं है, हाँ जी सर, प्लीज बताइए, stock audit सर, stock audit येस, बिलकुल, stock audit करवाना पड़ेगा, सब कुछ है बिटा, बैंकों से loan, लोगे तरह तरह की requirement, आप लोगों को पूरी करनी पड़ेंगी, सो इसलिए खर्चे बहुत आएंगे, register maintain करने पड़ते हैं, बहुत से, minutes बनाने पड़ते हैं, meetings करवानी पड़ती हैं, अब देखो, कितनी meetings आपको करवानी mandatory हैं, जैसे मैं आपको बता रहा था, कि company में दो तरह की human agencies काम करती हैं, बुलाना आपको दो तरह की human agencies काम करती हैं, तो members हैं, उनकी meetings होती हैं, members की meeting होती है, annual general meeting होती है, EGM होती है, extraordinary general meeting, then directors की meeting होती है, directors की meeting दो तरह की है, एक board meeting है, बेटा जो board of directors, जो board of directors की meeting होती है, जिसको board meeting कहते है फिर एक committee होती है committee or board of directors meeting committee or board of directors meeting ये rule है साल में 4 करवानी है 4 in a calendar year एक calendar year calendar year आप सभी जानते हो 1st January से लेके 31st December तो 4 meeting है करानी है in a calendar year फिर meeting के लिए proper rules है ऐसे नहीं है कि आप meeting जब मर्जी करा लोगे सारी meeting के लिए पहले notice जाना चाहिए कितने दिन पहले notice जाना चाहिए notice के अंदर क्या content होने चाहिए ठीक है उसके लिए साथ में क्या लगेगा फिर meeting होएगी meeting में कारवाई पास करनी है कैसे meeting करवानी है meeting में तरह तरह के resolution पास होते है फैसले लिए जाते है उसमें कहीं आएगा ORP लगेगा ordinary resolution, कहीं लगेगा special resolution, बताएंगे जब आएगा आपको सारा कुछ, फिर इन सारी meeting के minutes बनाने पड़ते हैं, whatsoever is जो कुछ भी meeting में discuss होता है, whatsoever is discussed and decided in meetings जो meetings में discuss हुआ और decided हुआ उसके written record उसके written record of that written record of whatsoever is discussed and decided in meeting, उसको record को हम क्या कहते हैं, we call it minutes तो वो बनाने पड़ते हैं, तो बहुत सी formalities हैं, बहुत, जिसके कारण से हर कोई company set up को afford नहीं कर सकता, यह दिक्कत है, बहुत से काम है जिसको करने के लिए members से भी approval से कुछ नी होगा हो बहुत से काम है जिसमें लिखा होगा board से approval उसके बाद कहिँ से अप्राइगा कहीं होगा नहीं नहीं board नहीं members से approval लो फिर क्या का लिखा होगा नहीं नहीं Edu से अप्रूब होती है एक O-R, जाना नहीं नहीं नहीं, नहीं, तो बहुत सी फॉर्मैलेटी यह नहीं की बनाने के बाद हमें करनी पड़ें। यही नहीं है, company बंद भी नहीं कर सकते हैं आप ऐसे, कि अगर आपने company बना ली और आप सोचेंगे कि चलो हम ROC के साथ कुछ काम तुन ददो करनी रहे, तो चलो company बंद कर देते हैं, बंद भी नहीं हो सकती company, कि ऐसे आप बंद कर देंगे, इसको proper procedure है, जिसके accordingly company को wind up करवाना पड़ता है, आप अपने घर में पापा से पूछो यह वाली बात, पापा इस question का answer आपके ममा को नहीं देते हैं, कभी चेक करके देख लेना, पूछ के देख लेना, किसी को doubt हो, लड़किया पूछ लेन, लड़के पूछेंगे तो थोड़ा दूर होकर पूछें, पापा स बिजनस में आप कितने पैसे कमा लेते हो साल में, या पापा से salary पूछना, कि पापा अगर नौकरी करते हैं, कि पापा आप कितनी salary मिलती है, ठीक है, आप देखना इस question का answer नहीं देंगे parents आपको, वो गया ते यार यह तुमने क्या लेना देना, तेरे खर्चे उठा रहा कि हमारे देश में 5500 के करीब companies हैं, those are listed, कहां पर listed, listed on some recognized stock exchange, हमारे देश में stock exchange का जो काम दन्दा है, वो आप ऐसे निंग कर सकते, stock exchange को अगर चलाना है, तो उसको पहले recognize कराना पड़ता है, from sabby, sabby, security and exchange board of media को, जैसे आप लोग सुनते हो, national stock exchange, bombay stock exchange, ठीक है, अब तो movie बनक scam वगेरा, ये क्या है, कौन सी movie आई है, ये अभी शेक बच्चन की, बिग बुल, अब जब ऐसी movies आई हैं, उसके बाद तो हर बच्चे-बच्चे को चीज़ें जादा clarity होने लगी, कि भी हाँ जी, ये क्या concept है, stock market क्या है, कैसे करते हैं, so companies act जो है, उसमें पूरा mechanism है मेरे बच्चे, कि आपको disclosure करने पड़ेंगे, quarterly, आपको results publish करने पड़ते हैं, news paper में, कि हाँ जी, हमारी company कितने का profit कमा रही है, या कितने का loss खा रही है, कितने का dividend declare कर रही है, तो सोच के देखो बिटा, ये formalities, बताना, कोई easy job नहीं है, अभी आप लोग उस चीज़ से aware नहीं ह इसलिए आप लोगों को लग सकते हैं, बताने में क्या दिक्कत है, मेरे बच्चे, it is just like, जैसे अभी आप छोटे बच्चे हो ना, तो अभी तो कोई फरक नहीं पड़ता, एक समय आएगा, आप ना, कोई आपके मौसी होंगे, या कोई चाची होंगे, उनसे उनकी उमर वो कहते हैं, उमर नहीं से पूछनी, बहुत गंदा कोश्चन है यह, पूछना नहीं चाहिए, मैं आपको बता रहा हूँ, उसी तरीके से किसी परसन से उसकी इंकम नहीं पूछनी चाहिए, कि जी ये काम आप दिंदा करते हो, तो इससे कितने पैसे कमा लेते हो, कभी नही किसी से ये कोश्चन, बहुत वाहियात कोश्चन है, अब सेम चीज मैं आपको कौन से वाली बात कहा रहा हूँ, कमपनियों को बताना पड़ता है, मजबूरी है उनकी भी, वो भी कोई खुश नहीं है, बता के, मजबूरी है, लौ कहता है कि बताईए क्या किया क्या नहीं क बट स्टिल यार, बनाने पड़ते हैं, कोई मेंबर मुंबर देखना चाता है, तो देख सकता है, उसको क्या दिक्कत है, ग्रेटर सोशल रिस्पांसिबलिटी, एक चीज बताईए, बिटा, आप कोई क्रेकट खेल रहे हो, या कोई भी कोई भी गेम आप खेलते हो, आप से उमीदें कर ली जाएं, बहुत ज़ादा, अभी ले लो, आप लोग अपने प्लस टू के क्या कर रहे हो, एक्जाम दे रहे हो, हाना, तो आप लोगों से बहुत उमीदें डाल के बैठ जाएं, ममी पापा, कि कहता लाब, मेरे बच्चे के नंबर मुझे पता है, देखना 99% प्लस टू में, तो आप बहुत बढ़िया प्रफॉर्म कर पाते हो, एक्जाम में, या कम बढ़िया प्रफॉर्म कर पाते हो, ये बताओ फिर मुझे, जब ज़्यादा उमीदें पेरेंट्स डाल लेते हैं, तो क्या, आप ज़्यादा अच्छा प्रफॉर्म कर पाते हो, इ प्रेशर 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 आप नहीं खेल सकते देखो सचिन तेंदूलकर को ना देश का एक बार बीच में ना क्या बना दिया गया था इसको आप सब लोगों को ज्यादा पता है मेरे को तुम्हें क्रिकेट वाच नहीं करता प्रेट आपको यह तो जनर नॉलेज की बात ह सबी को पता है सचिन तेंदूलकर काफी देर हमारे देश के अंदर ना वो रहें कैप्टन भी रहें है टीम के लेकिन जब यह कैप्टन थे ना जी इंडिया मैच जीता या नहीं जीता that is a separate issue सचिन तेंदूलकर ने कभी भी स्कोर नहीं किया बिटा अच्छा सचिन अच्छे कारण था कि जो कैप्टन बन गया तो उसका जो प्रेशर है उसके उपर कैप्टेंसी का वो इतना जादा था कि he was unable to perform उसको भी समझ नहीं आ रहा था क्योंकि कैप्टेंसी छोड़ने का भी मन नहीं कर रहा था तो ultimately क्या हुआ कि कि किसी स्याने बंदे ने उसको प प्रेशर बहुत बड़ी चीज़ होती है आप अच्छा बला बोल रहे हो मेरे साथ हैलो हाई कर रहे हो अभी मैं आप में से सभी बच्चों को इंडिविजुली स्टेज पर बुला लेता हूँ और मैंने का यहां पर खड़े होकर बोलिये और मेरे से कॉस्टन कीजे यू ज अपनी के उपर बहुत सा प्रेशर है अभी आपको बता रहा हूँ कैसे एक सूल प्रोप्राइटर आदमी बेटा कोई धर्म का काम करता है तो अपनी इच्छा से करता है नहीं करता तो नहीं करता स्टाफ को बोनस देता है दिवाली पे तो देता है नहीं देता तो नहीं द मेरी दुकान पर मैं सिर्फ कामिंग करवाता हूं बॉनस नहीं देता और हुआ क्या वो लड़का मुझे गहता का ना यह साथ वाली दुकान पर जी देखो जी लड़के को बॉनस भी मिला है काम कराते कराते साथ-सात तंखा के साथ-सात मैं कहा यह जो तरे को मिठाई का एक नोकरी छोड़ दूँ या इस तरह के हालात की वो मेरे को कुछ कर सके workers कुछ नहीं कर सकते बेटा क्योंकि exploitation होता है उनका इन जगाओं पर लेकिन जब आप बड़े organization में काम करते हो वहाँ पर workers की union होती है बेटा अब आप एक company पर आप बेटाटा की किसी company में काम करते हो 4000 का staff वहाँ पर काम कर रहा है 3000 का staff काम कर रहा हमारे देश में ऐसी ऐसी companies हैं जिसमें एक एक लाग का staff काम कर रहा है तो बेटा आप ये सोच के देखो किसी भी worker के साथ बदसलूकी करते समय भी सोचना पड़ेगा कि अगर आपने उसके साथ बदसलूकी कर दी तो क्या होगा union खड़ी हो जाएगी बेटा इसका मदब workers अपनी हकों के लिए वहाँ जादा aware है अब ये वैसे तो अच्छी बात है कि workers अपने हकों के लिए जादा aware है अरे businessman होने के pointer view से सोच के देखो तुमने company लगाई हुई है तुम member हो उसके pointer view से सोचो कि तुमारे जो worker हैं वो तुमसे अपना proper हक मांगेंगे अगर वो proper हक मांगेंगे तो बेटा फिर तुमारे पास उतना ही proportionately क्या बचेगा कम बचेगा members dividend मागना शुरू कर देते हैं members कहते हैं कि हमें dividend मिलना चाहिए बहुत से लोग हैं जो कहते हैं कि हमें तो retire worker अपना पैसा फलानी company के shares में लगा दिया क्या सोचते हुए कि हर साल dividend आया करेगा और हमारा घर बसर चलता रहेगा लेकिन कहता जी ये company ऐसी है जाले dividend इनी देते shareholder सब कुछ चाता है आपसे वो चाता है कि जिस rate पे मैंने share ली है उसका market में rate भी बढ़ना चाहिए वो ये भी चाता है कि मुझे year on year हर साल क्या मिलना चाहिए dividend भी मिलना चाहिए तो कितने लोगों की उमीदें पूरी करोगे आप ये वाली चीज के लिए customer जो आपके customer है बेटा उनकी उमीदें आपसे बहुत ज़ाद है अब आप सूचके देखो आपने बंसल चाहे वाले के पास चाहे पी आपने का भीया मठी भी दे दीजिए मैंने का लौ जी मठी भी ले लो जी पांच रुपे मठी के हैं साथ में आपने मठी भी ले ली मठी खाते खाते बीच में बेटा आपको मठी मिल गी और आपने क्या का का ना भीया ये क्या है मैं कहा क्या है ये मठी है मठी है तो ये वाली हमें किला होगे मैं कि इसके तो पैसे नहीं लिए मैंने अभी इसके पैसे नहीं लिए मैंने अभी आपसे मैं कि नहीं पसंद है निकाल के साइड रख दो यार मठी रख नहीं है मठी रख दो पैसे देने पढ़ेंगे पांच उर्पे जादा से जादा क्या है इतना ही होगा और कुछ नहीं कर सकते हैं यह मैं बताओं लेकिन बेटा यही आप माल लो Britannia के biscuit खा रहे हो Britannia इंडेस्ट इस लिम्टर बिस्किट के अंदर आपको कोई कौकरेच या बिस्किट के अंदर आपको कोई मक्ही दिगी तो लोटरी लगी बिटा आपकी तो आपने इमिडेटली वहाँ पे क्वालिटी केर कस्टमर केर का नंबर लिखा होता है आपने फोन मिलाना है उनको बोलना है कहता कहता जी मैडम चेक करो वटसैप आ रहा है आपके नंबर पे ये मुıllे बिसकिट मिला है आपका भृतेमिया का टाइगर और उसके अंदर मिली है मकई ताइगर के अंदर मकी तो कहता कहता देखो जी या तो कहता कहता मुझे बताओ क्या करना है नई तो थोड़ी देर में ये पोस्ट वाइरल हो जाएगी वो कहते बाई सब रूकिया आप जहां पे भी हैं शैर के डिस्ट्रिब्यूटर को फोन करेंगे का ना पूरा जितने बिस्किट बिटैनिया बनाता है सबका एक बड़ा सा पैकेज बनाके लेके जा बंदे को थेंक्यू करके आ और उससे वह वाला बिस्किट लेके आ और उस को पांचार हजार उपे का गिफ्ट भी देगिया कैश भी देगिया क्यूं बेटा क्योंकि वो कंपनी है कंपनी जो है वो बड़े स्केल पे काम कर रही है सो उसको रेपूटेशन ज्यादा उस लेवल पे उसको नुकसान पहुंचेगा कि अगर तुम ऐसा कुछ करोगे गर कि अगर्मेंट तुमसे टेक्स जादा रेट पे लेती है देखो आपको हलका सा बताता हूं वैसे अभी टेक्स हमने इंटरमेडियेट में पढ़ना है ठीक है महीं बढ़ाता हूं लेकिन फिर भी आपको अभी बता रहा हूं कि लाइक आप ये लेके चलिए कि आम आदमी के केस में हम सरकार ये कहती है अप टू ढ़ाई लाग रुपे तुमारी इंकम है कहता हनजी सरकार कहती है कोई टेक्स देने की जरूरत नहीं है कहता हनजी ढ़ाई लाग से लेके तुमारी पांच लाग रुपे तक इंकम है सरकार आपको कहती है कि आप पांच परसेंट टेक् वो दस लाग से उपर है, उस पे 30% टेक्स दे दिजिए. मतलब समझिए बेटा, जो मैं आपको बाते बता रहा हूँ, कि सरकार आपको क्या कहती है, कि आपको टेक्स देना है, स्लैब्स के अकॉर्डिंगली, जितनी आप इंकम ज़ादा कमाते हो, उसके accordingly you need to pay tax, ठीक है, यह सिस्टम है, लेकिन say, आपने एक कमपनी खोली हुई है, आपको सारे साल में सिरफ एक लाग रुपे का प्रॉफिट हुआ, आपको पता है पिटा, इसके उपर भी आपको टेक्स देना पड़ेगा, और यह कोई वो नहीं है, एक लाग छोड़ो, एक रुपे का भी प्रॉफिट हुआ, तो उसे एक रुपे के उपर भी आपको टेक्स देना पड़ेगा, आप नहीं बोलोगे, कहता सर इस आदमी को, इंडिविजुल को, तो आपने डाई लाग रुपे तक छोड़ रखे, कहते हैं, तो उसकी बात ना कर, तो अपनी बात कर, कम्पनी, कम्पनी को टेक्स जो है बिटा, वो देना पड़ेगा, कम्मूनिटी, सरका, दुनिया आपसे, शोशल सर्विस में लोग आपसे ज़ादा मांगते हैं, लाइक मैं आपको एक्जामपल देता हूँ, आपको समझ आएगा, हमारे देश में न, कम्पनी जएक्ट में एक सेक्शन है, बिटा, 135, इसकी शुरुवात, कम्पनी जएक्ट 2013 नहीं करवाई, यह अब आज की रेट में यह कहते हैं, CSR, यह वर्ड आप लोगों ने सुना है, क्या होता है CSR, कोई बच्चा बताए मुझे प्लीज, शोशल रिस्पॉंसिबिलिटी, शोशल रिस्पॉंसिबिलिटी है बिटा, आप मुझे एक चीज बताओ, तो मैं एक बनिया बिजनसमैन, दुकानदार, क्रियाने की दुकान करताओ, मैं दान करता हूँ या या नहीं करता हूँ, स्यंत्र Mounds को डोनेट कर रहे हूं, कोई ग्लब्स, कोई ये अपना मास्क ये डोनेट कर रहे हो, कि नहीं पूचता है कोई मेरे से, आप ये चीज़ देखो समाज के अंदर आप अच्छा काम क्या कर रहे हो कोई नहीं पूछेगा बेटा मेरे से कंपनीज के केस में ये मेंडेटरी कर दिया गया है बेटा ध्यान से सुनेंगे सभी पे नहीं है, कुछ पे है जो बड़ी कंपनीज है क्राइटीरिय है उनका कि आपकी कंपनी की जो नेट वर्थ है वो पांसो करोड या पांसो करोड से जादा है टरन ओवर हजार करोड या हजार करोड से जादा है आपका नेट प्रॉफिट पांच करोड या पांच करोड से जादा है तो सरकार आपको ये वाली बात बोलती है कि पिछले तीन सालों में ये करंटियर है ये पिछले तीन साल है बुतर वान चू थ्री ये पिछले तीन पिछले तीन सालों में जो तुमारे net profits आए उसकी हम ले लेंगे average तो तीन से divide कर लेंगे तो क्या आजेगा average पिछले तीन सालों के तुमारे net profit का हम क्या ले लेंगे बिटा जी total net profit का ले लेंगे तीन सालों के net profits का हम ले लेंगे total और total लेने के बाद उसको तीन से divide average होगे इस average net profit का 2% 2% आपको current year के अंदर CSR पे spent करना ही करना है CSR में खर्चना ही खर्चना है ये वाली बात तो ये पैसा आपको CSR में खर्चना ही खर्चना है अब आप सोच के देखो क्या company होकर ये तो मजबूरी होगी दान करना भी मजबूरी है क्या दान करना तो optional होना चाहिए भईया कहना नहीं optional नहीं है मजबूर ही है तुम्हें दान करना ही करना पड़ेगा यहां पे इस साल के अंदर यह करना पड़ेगा इसका मतलब जब हर आदमी आपसे उमीदें जादा रख कर बैठा हुआ है कंपनी के एम्पलोईज आपसे उमीद जादा रख कर बैठे है customer आपसे उमीद जादा रख कर बैठें सरकार आपसे उमीद जादा रख कर बैठें taxation वाले आपसे उमीद जादा रख कर बैठें ठीक है आप सोचके देखो अभी देश में जैसे कुछ भी होने लगता है अभी जैसे गरोना का system चल रहा है तो आप लोग ये चीज नोट कर रहे होंगे, लोग ये कहते हैं नहीं, कि आँजी मुकेश अमबानी क्या कर रहा है, सरफ नोट ही कमाने पता है इन लोगों को, अब कर क्या रहा है, देखो लोगों की उमीदे होनी शुरू हो जाती है, अब मुकेश अमबानी चाहे दिल से चाहता हो, बट ही विल डूस हो, पता है आपको, उसको करना ही पड़ेगा, नहीं करेगा, लोग उसकी ये पूछ पूछ के जान ले लेंगे, किया किया आपने, देश में पैसे कमाते हो, हर साल दुनिया के, एशिया के सबसे अमीर आदमी डिकलेर हो गए हो, भारत के दंप पर लगता है, मैंने अभी आपको explain किया, highest rate पर tax लगता है, double tax लगता था, अब तक लगता था, अब कम लगता है, ठीक है, ये मैं आपको थोड़ा से explain कर देता हूँ, कैसे, कि ये भी क्या concept है, इधर देखिए जरा, अभी तक ना, पिछले साल तक, income tax में जैसे आप ये कह स रखते हो, 2019-20 तक, हमारे देश में ये system था, 2019-20 तक, कि जो company है, कि company ने से मान लो, दो, पहले हम ना company नहीं बनाते हैं, पहले हम ना sole proprietor के रूप में काम करते हैं, ये partnership के रूप में काम करते हैं, A and B, ये दो दोस्त हैं, इन्होंने बना रखी थी, A, B and Associates, A, B and Associates, एक इन बना रखी थी, A, B and Associates, एक firm बना रखी थी, से मान लो, इनकी firm के profit है, that is before tax, एक लाख रुपे का इनका profit है, firm को भी कोई slab नहीं मिलती, firm को भी सीधर tax लगता है, तो एक लाख रुपे का इन पार्टनर्स का profit है, तो इनको जैसे 30% पे tax लग गया, 30% tax, तो 30,000 रुपया ये tax इनका हो गया, अब बेटा, इनके पास जो बचा, that is 70,000 रुपे, this is profit, P-A-T, profit after tax, this is profit before tax, and this is profit after tax, अब ये 70,000 मान लो, दोनों दोस्त कहते हैं, अब आप भी तो बांट लें, अपना ही share है, तो A और B को जो share मिल जाता है, that is 35,000 मिल गया, और ये 35,000 मिल गया, बेटा, ये पैसा इन लोगों के हाथों में tax free होता है, ये पैसा जो share in profits मिलता है, from the partnership firm, share in profits, इनको जो partnership firm से share in profits मिलता है, income tax act के अंदर, ये पैसा tax free है, इस पे partner को tax देने की ज़रूरत नहीं है, क्यों नहीं देने की ज़रूरत, आप लोग समझते हैं, because tax has already been paid, दे तो दिया tax, और कैसे टेक्स देने, ठीक है, टेक्स दे तो दिया, और कैसे टेक्स देने, लेकिन अब ना, इन दोस्तों ने मेरे बच्चे क्या कर लिया, किसी की बातों में आकर, इन्हों ने A, B, कुछ भी, company, private, limited, कहता हम तो company खोलेंगे, लोग खोल लो बेटा, company खोल लो, कुछ company खोलने से revenue थोड़ी बढ़ जेगी, company तो, business तो वही है, और मान लो, इन लोगों की कमाई है, बेटा जी, अब एक लाख रुपया, अब इनकी, मेरी आवास clear आ रही है, बेटा, आप लोगों को, yes sir, yes sir, profit एक लाख रुपया, अब यहाँ पे आ गया, और बेटा जी, मान लो, हम लेके चलते हैं, कि इसको भी company को 30% ही tax लगता है, तो यह 30 तो पहले बाढ़ देते थे, बच गया 70, अब यह 70 जो बच गया, profit after tax, यह कहते थे, कि इसको न, dividend के रूप में बाढ़ देते हैं, between A and B, और वो ही 35-35 बाढ़ देते हैं, लो बेटा, उसी समय income tax act बीच में आ जाता है, कहना क्या कर रहे हो, कहना कुछ नहीं sir, 30,000 आपको tax दे तो दिया, अब जो बचा हुआ है, यह partners के बीच में, अब partner ना बोलो, member बोल दो, क्योंकि इसमें हमारे दो member हैं, Mr. A and Mr. B, कहना कि तुम्हें यहां पे एक tax देना पड़ेगा, जितना पैसा तुम बांट रहे हो, उसके उपर tax लगेगा, that is called corporate dividend tax, और वो लगता था basic rate के उपर 15%, मतलब जितने पैसे बांट रहे हैं, उसका 15% सरकार को और दे दो, फिर उसके बाद जाकर जो बचेगा, वो इन में बांट पाओगे, तो इसका मतलब इनको 35-35 नहीं आएगा, मान लो, कमपनी ने 25-25,000 इन लोगों को dividend के रूप में बांटा, 25-25,000, तो 50,000 का 15% हो गया, तो 7500 कमपनी को प्लस सरचार्ज वगेरा भी है, सैस वगेरा भी है, बट इतना पैसा कमपनी को कम से कम corporate dividend tax के रूप में देन होगी यह वाली चीज सोच रहे होगे, यार, कमपनी ना बना ली साला, गुना कर लिया हम लोगों ने तो, अना, कि दिये हुए tax के ऊपर कुछ भी तो नहीं बदला, कुछ भी तो नहीं बदला, सिरफ यहाँ पे AB and Associates था, here it has become what AB Company Private Limited, कुछ भी नहीं बदला, whatsoever they were doing earlier, they are doing it now कुछ भी तो नहीं बदला, बट आप चेक करके देखिए, पुतर सारी position बदल गई है, this is the impact of forming a company, greater tax burden is imposed on the company, अब चलते हैं इस साल से, हाँ, अब थोड़ी सी position change हो गई है, अब law यह कहता है, कहता क्या बना लिया, कहता सर ABC Company Private Limited बना ली, कहता अच्छ अच्छ, दो बंदे है कहता है, कहता है, अच्छ अच्छ, profit before tax कितने है, कहता है, कहता है, मान लो company का tax कितना है, कहता 30% से, मान लो 30% tax की rate है, तो 30,000 वो निकल गया, अब जो 70,000 है, फरक सिर्फ इतने है, कोई बड़ा फरक नहीं है, this is profit after tax, कहता है, यह पैसा किसको मिलेगा, कहता है, कहता है, कहता कोई बात नहीं, अब धिहान से सुनना, जो मैं बोलने जा रहा हूँ, कहता, this money is taxable, taxable in hands of a, in hands of a, मतला दोनों कहीं ले लो, taxable in their hands कर देता हूँ, English, it taxable in their hands, इन लोगों के हाथों में, यह जो पैसा है, बेटा जी, 35,000, यह taxable है, तो अभी भी आप difference देख पा रहे होंगे, कि अगर हमने firm बनाई, तो बेटा, यह पैसे tax-free है, उनको tax नहीं देना इसके उपर, लेकिन इधर देखिए, वो ही 35,000 मिल रहा है, but this money is what, it is taxable, again taxable in the hands of members, तो सोच के देखो, यह disadvantages है, forming the company के, और एक जो disadvantage है, वो ही वाला, जो हमने पीछे पड़ा था, कि separation of ownership and control, मुझे एक चीज बताओ, बेटा, तुमारी न, अपनी कर्याने की दुकान है, ठेक है, अजे की, अपनी कर्याने की दुकान है, अपनी दुकान है, अजे तेरी, दुक तेरे पास है, तेरा रूटीन में रूल है, कि दुकान जो है, वो तु सुवेरे आठ बजे खोल लेता है, और रात को जो है, वो आठ बजे दुकान बंद कर देता है, रूटीन में तु यह करता है, अब तुमें पता लगा कि, तुमारी दुकान पे भागता भागता बंसल आ रहा है और उस समय टाइम हुआ है 7.59 मैंने का हो अच्छा हुआ जी अजे जी दुकान बंद नहीं है आपकी करना यार बंद ही यह बस बंद करके नीचे शटर नीचे करके जाई रहा था मैं कहा यार यह घर पे ना कल सुबा एक फंक्शन है उसके लिए कुछ सामान होगे बताओ कि करते हैं कि क्यों कर देंगे बिल्कुल बताइए कारण बताइए उसका कि यह सेल बढ़ रही है सर लास्ट पे घर पांच मिनट लेट चले जाएंगे सेल बढ़ रही है जो भी साइट में बेचूंगा मान लो यह समान 4,000 उपे का हुआ तो 4,000 के बीच में मान लो मेरा 10% भी मारजन है तो शाम को 5 मिनट बैठने के 400 रपे एक्स्ट्रा मिल रहे हैं ले लो क्या दिक्कत की बात है अच्छा अब यही काम हम करते हैं कि मान लो यह लड़का अजे की दुकान नहीं है यह बिग बजार पे काम करता है बिग बजार बताइए अब क्या करेंगे आप अब तुम असमान नहीं दूबा सब्सक्राइब अंदर अंदर रहेंगे तो वह भी निकाल लेंगे यह तो अंदर वालों को भी बोलना शुरू कर देते हैं बेटा 15-20 मिनट अगर 8 बजे दुकान बंद करनी है 730 पे अंदर जाने के एंट और अगर वो लोग नहीं बिलिंग बुलिंग कराते हैं कहता जी दक्ये खाओ कहता कहता लाइट बंद हमने तो घर जाना है सारा स्टाफ सुबह से आया हुए है कोई स्टाफ ने एक गंड़ आगे बस में बैठके कहीं पे जाना है किसीने कहीं जाना है तो यह तोड़ी एक तुम चार सो रुपए का समान ले भी गए मेरी दुकान से तो बिटा लाले का प्रॉफिट बढ़ेगा कितना चार सो रुपए और लाले का प्रॉफिट चार सो रुपए बढ़ेगा हमारी तंखवा तो चार रुपए भी नहीं बढ़ने वाली तो इसलिए हम क्यों बैठे यार फालतू में, तो वो कहते हैं, सुबह से पिस रहे हैं, यार और कितनी देर बैठेंगे, चलो यार घर चलते हैं हमने, बस घर चलते हैं, अलग लग हाथों में होने के कारण से, यह अकसर होता है, कि वो लोग उतना इंटरस्ट नहीं लेते हैं, जितना की इंटरस्ट कौन लेता है, दूसरे फॉर्म्स ऑफ और्गानाईजेशन, सोल प्रप्राइटर पार्टनर्शिप जो हैं, वो लेते हैं, यह भी एक इशू है, ठीक है, नेक्स क्या आता है, जो लोग हैं, उनको मेंबर्स को न, कोई यह नहीं होता, एकसेस टू दा बुक्स ऑफ अकाउंट्स ऑफ दा कंपनी, यह मैं क्या बता रहा हूं, दिहांसे सुनेंगे, आप न, एक नहीं बात है, आप लोगों को अभी इस लेवल पे आप ले रखें, काफी शेयर ले रखें, से मानलो दस अजार शेयर ले रखें, और हर शेयर जो है, वो दस रुपे का है, तो बंदे की लाख रुपे की कंपनी के अंदर इंवेस्मेंट भी है, अब मैं आपको क्या कह रहा हूं, दिहांसे सुनेंगे, कंपनी का नाम है से ABC Limited, बहुता है, मैं ये किताबे देखना चाहता हूं, या आजा एक कंपनी के पास, तो बेटा, ध्यान से सुन लेजिए, लौर आजू को ये राइटी नहीं देता, कि वो कंपनी की बुक्स अफ अकाउंट को हाथ भी लगा सके, राइटी नहीं है, आपके पास, बकैदा कंपन आप शियर होल्डर हैं, आप कंपनी के अंदर मेंबर हैं, आप कहने को ओनर कहलाएंगे, सब कुछ है, लेकिन किताबों को हाथ मत लगा ले ना प्लीज, ये देखने की आपके पास कोई पावर नहीं है, ये आपको बताऊं, हाँ, इन बुक्स के दम पे, कल को क्या बनेंग उनकी कॉपी, उनकी कॉपी हम आपको जरूर भिजवा देंगे, वो आपका हक है, वो आपको मिल जाएगा, लेकिन ये बुक्स देखने की बात मत करना, बुक्स को तो टच करना भी आपको अलाउड नहीं है, ये लौ है, देखो, ये कंपनी अक्ट में आप आगे बढ़ें कि CA के द्वारा, और ये जो आडिटर हैं, इधर देखिए, देखो, लोग कितना चेक रखता है, ये आडिटर है, CA, कहता है, इसकी अपॉइंटमेंट मेंबर करेंगे, मेंबर मींज कला राजू नहीं, जितने मेंबर्स हैं, से मान लो इधर राजू के साथ, इधर बहुत स क्या बैठें, मेंबर्स बैठें, कहता है, आप मेंबर्स, इंक्लूडिंग राजू, कहता है, आप लोग क्या कर सकते हो, आडिटर की पॉइंटमेंट कर दो, CA की, वो CA, हमारे जो फनेंचर स्टेटमेंटे किसने बनाई हैं, बी ओडी बनाते हैं, बोर्ड अफ डिरेक्टर तुमने किसको पॉइंट कर दिया, आडिटर को, आडिटर क्या करेगा, फनेंचर स्टेटमेंटें चेक करेगा, चेक करके अपनी उसके उपर अपनी क्या देदेगा, रिपोर्ट देदेगा, कहता हो रिपोर्ट आपको मिल जाएगी साथ में, मेंबर्स लोगों, तुमें ये रिपोर्ट घर पे साथ में मिल जाएगी, घबराइए मत, लेकिन बुक्स को हाथ ना लगा लियो, बुक्स को हाथ लगाना लाउड नहीं है तुमें, बिल्कुल भी, देखो, ये है लोग, सो इसलिए ये एक लिमिटेशन भी हैं, कंपनी फॉर्म आफ अगर डॉक्मेंट कंप्लीट हैं सारे तो, तो एक दिन में कंपनी बन जाती है, लेकिन फुतर, अगर आप ये कंपनी वाइंड अप करवाना चाहते हैं, बंद करवाना चाहते हैं, इस नाट एन इसी एक्सराइज, हमारे देश में ने एक रिपोर्ट बनी थी, मतलब दु भारत के अंदर एवरेजली कंपनी को बंद करने में, भारत के अंदर एवरेजली कंपनी को बंद करने में साड़े तीन साल का समय लगता है, तो आप ये चीज़ एनलाइज कर सकते हैं, समझ सकते हैं, तो कता वहाँ पे इस ओप डूइंग बिजनस कहां से होएगी, तो वह आपको ये वाली बात इसलिए बता रहा हूँ कि winding up is not an easy exercise, इसमें भी time लगता है cost आती है और then अब conclusion निकालने को कहा गया आपको, कि बताईए फिर company बनाओ गए कि नहीं बनाओ गए, हाँ जी बेटा जी अब बोलिए, अब आप जो doubts जो question पोचना चाते हैं वो पोच सकते हैं, और अभी आप पहले ये question का answer देंगे, जो मैंने आप से पोचा है, कि इतना सब कुछ जानने के बाद, कि company के features क्या है, company के limitations क्या है, आप बताईए कि आप company बनाएंगे कोई भी जो बच्चा बोलना चाहता है, please Sir, लगता तो नहीं है कोई भी काम करते हो, उसकी limitations होती है, मैं कहा रहा हूँ, dance कर रहे हो अरे गिर गए तो tank तूट जाएगी कितने के लोग गिरते हैं, तो dance करना चोड़ दें, क्या कितने के लोग गिरते हैं, dance करते समय हाँ, गिरते हैं, dance करते समय ये नहीं है कि डांस करते समय गिरते नहीं है तो इसका मतलब थोड़ी है cycle चलाना शुरू कर रहे हो और मैं बोलूँ मैं कहा बेटा गिर गया ना बाजू तूट जाएगी हाँ लोग गिरते हैं बट कितने लोग गिरते हैं और कितनों की बाजू तूटती है यार ये भी तो आपको समझना पड़ेगा तो company की जो form of organization है इसके plus बहुत तकड़े है जो इसमें plus है बेटा वो और कहीं मिलते ही नहीं है अब आप पहले इसके plus फिर से याद करो कल देखो plus पड़ने के बाद ही आपने ये वाली बात कही थी कि नहीं यार फिर तो हर कोई company बनाएगा लेकिन अब आप देखो आज limitation सुनने के बाद आप क्या कह रहे हो कि नहीं sir company तो देखना पड़ेगा क्यों सोचना पड़ेगा इसके plus इतने तकड़े हैं बेटा मैं आपको बताऊं जिसके आगे minus dilute हो जाते है यह तो M.E. है यह बड़े feature नहीं है यह है सबसे बड़ा feature कहता separate legal entity है जी separate पहचान है in the eyes of law asset अपने नाम पे लेने है limited liability sir limited liability आपको डरनी की ज़रूरत नहीं है आपको यह tension नहीं होती कि भी हाँ जी ऐसा हो रहा है हना अब मैं आपको कोई example देता हूँ कि मान लो एक लाला रमनिक लाल जो है उसने क्या किया company बना ली company बनाई लाला उसका नाम भी company का क्या है रमनिक लाल industries या कुछ भी रमनिक लाल spices जो मसाले बनाता है वो spices अपना company limited ये company बना ली उसने company के मसाले फेल होगे नहीं चल पाए market में पहले चली फिर company नहीं चली तो रमनिक लाल के पास पैसों कोई कमी नहीं है रमनिक लाल ने बहुत पैसे कुटे है company के अंदर से shareholder था कभी share बेच लिए खरीद लिए बहुत पैसे बनाए उसने रमनिक लाल कमपनी का M.D. भी रहा है किसी समय तो कोई दिक्कत नहीं है उसने बहुत पैसे कमाए है salary भी लिए company M.D. को company से salary मिलती है बहुत तगड़ी वो बहुत तगड़ी salary भी लिए share भी थे उसके पास company के इस कारण से उसने dividend भी बहुत तकड़ा खाये बहुत बार उसने share market में बेच लिए जब महंगे rate है और जब कम दाम है तब उसने फिर खरीद लिए तो रमनिक लाल ने बहुत पैसे कमाए है लेकिन अब ये company रमनिक लाल spices limited फेल हो गई है फेल हो गई है company बंद हो रही है company की management को हटा दिया गया है रमनिक लाल अपने घर में बैठ गया है और घर में अपने बड़े से lawn के अंदर बैठ के वो चाई का मजा ले रहा है तब ही भागता भागता बेटा कौन आया रगुबीर आया रगुबीर ने आकर क्या बताया कहता लाला जी कहता आपकी company बरबाद हो गई है और आप यहां पे garden में बैठ के कहता सालत चाई का मजा ले रहे हो कहता भाई तू भी बैठ जा तू भी ले ले तेर को क्या दिक्कत है कहता लाला जी आपको नहीं पता आपके नाम के उपर लोग थूक रहे है कहता वो आपकी company का जो board है creditors जिनके पैसे नहीं दिये उन लोगों ने वो board उठा कर पटक दिया है और जमीन पर प्रक्खा हुआ है कहता ठीक है फिर पिर क्या हो गया चाय बैट बैट चाय पी बिस्किट खा कहता नहीं नहीं लाला जी कहता मेरे से परदाश नहीं हो रहा लोग कहता आपके board के उपर थूक रहे है तो बिटा रमनिक लाल थोड़ी देरी सुनेगा उसके बाद रमनिक लाल तुमें एक ही बात बोलेगा कहना तेरा थूक खतम हो गया फिर कहना तू भी जाके थूक ले साला कहना मेरा दमाग नहीं खराब करना सुबह सुबह कहता चाय पी रहा हूँ अनंद लेने दे मुझे क्योंकि reason being रमनिक लाल थोड़ी बरबाद हुआ है पिटा रमनिक लाल के 200 business है रमनिक लाल कहता है रमनिक लाल spices खतम हो गया रमनिक लाल spices से करना मैंने करोडो रुपया खूट लिया अब मेरे को और tension नहीं है उस चीज़ से ये सुख कहां मिलेगा ये सुख कहीं और किसी और no doubt अब आप अब देखिये कि हान जी उसकी नाम खराब हो गया उसका ये वह कुछ नहीं हुआ 100 business करता है वो कोई business फिल हो जाता है बीच में क्या दिक्कत की बात है तो ऐसी situation के अंदर ये सुख किसी और form of organization में नहीं मिलने वाला वहाँ पे बंदे का business खतम नहीं होता business man साथ खतम होता है business के लेकिन यहाँ पे business man नहीं खतम हो रहा business खतम हो रहा है ये feature कहां मिलेगा perpetual succession अरे member आते जाएंगे जाते जाएंगे share company चलती रहेगी company को कुछ नहीं होता soul proprietor में soul proprietor के मरते ही business खतम हो जाता है partnership firm में एक partner के मरने के बाद partnership dissolve हो जाती है if nothing is agreed upon share capital जितने मर्जी पैसे कठे कर लो अरे भई तुम कितने ही अमीर आदमी क्यों नहीं हो तुम्हें कहा जाए न steel plant लगाते हैं तुम्हें कहा जाए बड़ी factory लगाते हैं पता लगा कि उसमें investment है 30,000 करोड साथ की साथ बंदा गरीब दिखाई देता है कि करना यार इतने पैसे नहीं है company बनाओ तुम 30 चोड़ो 3,000,000 करोड कठा कर लो बेटा क्योंकि number of members की कोई क्या नहीं है limit ही नहीं है तुम लाकों member जब करोडों member इस देश में 135 35 करोड लोग रहते हैं 135 करोड में से तुमने 1 करोड 35 लाक लोगों को पटा लिया that is what just 1% तुमारे idea से 1 करोड 35 लाक लोग convince हो गए तो बेटा गर 1 करोड 35 लाक convince हो गए हर बंदे ने सिरफ तुमें आप ये लेके चलो 10-10,000 रुपे दे दिये किसी ने ज़दा दिये किसी ने कम दिये तो बेटा तुमने सोचा है तुमारे पास कितने पैसे होगे तुमारे पास 13,500 करोड रुपे कठे होगे तो ये company form of organization की beauty है ये कहीं और नहीं है share transferable है जब चाहो वहाँ बेच लो जिस मर्जी को share बेच लो किसी से पूछना नहीं है partnership firm में आपको बढ़ाएंगे कि partnership firm में मान लो तीन partner है ठीक है A partner, B partner, C partner इनको आपस में लग रहा है कहता काफी दिर partnership firm चला ली अभी जल नहीं कर रही C कहता मैं आपना stake बेचना चाहता हूँ किसको बेचना चाहता हूँ मैंने D डून लिया मैं D को अपना stake बेच देता हूँ बेटा B मान गया B कहता ठीक है बेच दे यार अब तुने निकलना है तो निकल जा यह A नहीं मान था A कहता ना D के साथ partnership हमने नहीं करनी आपको पता है partnership firm dissolve करनी पड़ेगी और कोई चारा ही नहीं बचा क्योंकि reason being एक भी partner और इसका partnership firm में stake भी 10% है इसका stake है आप यह लेकि चलो 45% और इसका stake है 45% एक partner जिसका 1% stake भी है अगर उसको एतराज है ना मेरे बचे कि मैं नया partner जो ला रहे हो मुझे वो पसंद नहीं है इसने बोल दिया तो बेटा नया partner नहीं आएगा ये दिख वो है लेकिन अब मुकेश अमबानी को मान लो मैं पसंद नहीं हूँ मुकेश अमबानी जतिन बंसल को पसंद नहीं करता क्या फरक पड़ता है बेटा ना करे हमने क्या कराना है उससे पसंद कराके तो मुकेश अमबानी जबकी कैर है जतिन बंसल को company में airlines industries में नहीं लगाना अरे उसके कहने से तोड़ी लगना है किसी भी बंदे के पास मान लो रगू के पास company के क्या है share है किसके airlines industries के तुम मुझे बेच दे, रोक के दिखाए मुकेशंबानी, कि पता लग जेगा, तो कोई रोक नहीं सकता, और शियर मेरे पास होगे, लो मैं कंपनी के अंदर मेंबर बनके आ गया, कैसे रोक लेगा मुकेशंबानी, पॉब्लिक लिम्टर कंपनी है, और पॉब्लिक लिम्टर क काता, सर, फॉर्मैल्टी बहुत करने ही पड़ती है, खर्चे बहुत करने ही पड़ती है, और कुछ भी बड़ा काम करने जाओंगे, और प्री आलख चड़ेगा, अब तुम यह वाली बात वोख कोतोस ओर लाए, वो तो पंडित बुलाना हुदोगा यह उस पर खर्चा ख करते हुए के भी बैद पंड़त के क्राइव पैसे ने पड़ेंगे इस चकर में में साधी नहीं करता थे Запा attaches क्या धिकरत की बात है सबdefinedने Chuck Chartered Accountant Company, Secretary, उनका भी घर चलना चाहिए, थोड़ी बहुत फीजी देनी पड़ती है, audit है, अब आप लोग CA कर रहे हो, अब आप ये वाली बात बोलो, कहता कहता, यार CA करेंगे तो इंस्टीट्यूट को फीज देनी पड़ेगी, तो देनी पड़ेगी भाहिया, जितनी कि तुमारी CA इंस्टीट्यूट को फीज देनी पड़ती है, जितनी कि तुमारी ट्यूशनों पर पैसे लगते हैं, पहले साल में इसका पाँच गुना बच्चा रिकवर कर लेता है, बेटा, चार साल में जो पैसे तुम खर्चोगे ना, इंस्टीट्यूट को दिये हैं, प्लस जो हमें ट्यूशनों में दिये हैं, सारे कठे करके जोड़ लेना, ठीक है, उसका दस गुना, तुम पहले साल में रिकवर कर लोगे, तो फिर रोना चाहिए उस फीज के लिए, बिलकुल नहीं रोना चाहिए मेरे बच्चे, ये तो कॉस्ट है, इंकर करनी पड़ती है, कुछ भी करोगे तो, अब डिस्कलोजर है, अब बेटा, जब इतने लोगों का पैसा लगा है, मैं कह रहा हूँ, करोडों लोगों ने त पैस की है, वो जानेंगी कैसे, कि हमारा पैसा सेफ हैंड्स में है या नहीं है, तो इसलिए, इसलिए, उनको बताना भी ज़रूरी है, अब उनको बताने का सस्ता तरीका है क्या, अरे भई, नियूस पेपर में पब्लिश कर दो, जिसने पढ़ना है, पढ़ लेगा, नहीं पढ़ा नहीं सी, शोशल रिस्पॉंसिबिलिटी, अरे जहां इतने बंदे काम करेंगे बेटा, उन लोगों को, उन लोगों को उचित वेतन, रिजनेबल सेलरीज मिलनी भी चाहिए, हना, एक्स्प्लॉइट करने के लिए, तो इसलिए, उन लोगों ने अपने इंटरस को वाच भी करना है, उन लोगों ने यूनियन भी बनानी है, तो बना रखी है, अब शेर होल्डरों ने पैसा लगाया हुए है, तो कोई भी आदमी कहीं पे पैसा लगाता है, तो क्या एक्सपेक्ट करता है, तो क्या दिक्कत की बात है, बिटा, गर्मेंट टेक्स मांगती है अरे government सुविधाई नहीं दे रही, ये road दे रही है, government बिजली दे रही है, तब जाकर हम आपको सुविधाई दे पा रहे हैं, तो government अगर उस चीज़ के लिए tax मांगती है, अपना share मांगती है, तो क्या दिक्कत है, हफते वाले को हफता दे दो, ठेक है, government को tax ना दो, ये क्या मतलब हुआ, हना तो वो भी देना ही बनता है, अब customer अगर आपसे उमीदे जादा रखता है, अरे उमीद उसी से रखी जाती है, जो कुछ धंका होता है थोड़ा, जो बेकार आजमी है, उससे कौन उमीदे पालता है, cricket की टीम में तुमारे कोई बेकार player है, अब चेक करके देखो, लोग क्या सोचने लग जाते हैं, कंदा ले साला आठ के आठ नो के नो निकल गए, सारे के सारे आउट होगे, अब इसने क्या करना है, कंदा ये तो चार रन की गेम है, वो बंदा चार रन ना मार के, 24 रन मार के, अल्टीमेटली चाए मैच हार गया, लेकिन देखो जिस उमीद उसी से की जाती है, जिस बंदे से कुछ है, जिस बंदे में कुछ है पोटेंशल हो, तो कंपनी में पोटेंशल है, टेक्स बर्डन है, अब टेक्स लगेगा, ओनर्शिप और ये भी तो सोचिए, कि आप प्रफेशनल लोगों को, चार्टर अकाउंटन लोगों को, कंपनी सेक्रेटरी लोगों को, कॉस्ट अकाउंटन लोगों को, MBA's को, अपने बिजनस में जब लाएंगे, तो वो आपके बिजनस को ज़्यादा बढ़िया तरीके से चलाएंगे, आपके बिजनस में रिटर्न ज़्यादा निकाल कर देंगे, जो रिटर्न एक की रिक्वार्मेंट को बेटर वे में पूरा करते हो, उतना आपके उपर, पैनल्टी वगेरा क्या लगेंगी, कम लगेंगी, तो डिटेल्ड वाइंडिंग अप, हाँ, यह तो बंद करते समय, अरे भई, हम अकाउंट्स में पढ़ते हैं, कि गुइंग कंसन, कि बिजनस व बंद करने के लिए बिजनस नहीं करते हैं, इसलिए आप ये कह सकते हो, इसलिए आप ये कह सकते हो, कि बीटेशने हैं, कि बार यही रीजन है बिटा, कि इंडिया के अंदर 14 लाग के करीब companies हैं जो की highest in the world है आपको बताओ largest in the world है कि 14 लाग companies otherwise किसी भी country के अंदर जो है वो नहीं है सो इसलिए आप ये कह सकते हो कि हाँ जी company form of organization एक अच्छा form of organization है वो हमें बनाना चाहिए clear है? अब कोई और बच्चों के जो doubts है मैं एक बार पूछ लो मैं अभी वीडियो चली रही है हाँ बोलिए प्लीज और जो doubt पूछता है न यार camera सा अपना on कर लिया प्लीज पता भी लगे न हाँ जी बिटा किसी के कोई doubts है पूछ सकता है सारा हाँ जी कौन बोल रहा है पहले नमा बोल रहा है हाँ रगुबीर बोल रहा है हाँ रगुबीर बोलो सार थोड़ा off topic doubt भी है एक दो हाँ कोई बात नहीं सार एक आपने बताया था कि जो private limited होती है उसमें rate of transfer of shares होता है वो BOD वो करते है प्राइस पुत्तर प्राइस जैसे माल लो मैं आप मेरी बार सुनों हमें कंपनी बनाई हमने अगरवाल प्लास्टिक प्राइवेट लिमिटर ठीक है आप उसमें रगुबीर अगरवाल आप उसमें क्या है में आप अपने शेर बेचना चाहते हो तो बेटा प्राइवेट लिम्टर कंपनी के शेर लिस्ट नहीं होते प्राइवेट लिम्टर कंपनी के शेर का कहीं पर प्राइस नहीं आता तो आपको पता कैसे लगेगा कि किस रेट पर शेर बेचने है में तो वो रेट भी तो चाहिए ना मालो रगुबीर बेचके निकलना चाहता तो बेटा नमन को किस rate पर बेचोगे तुम ने decide करोगे rate यह restriction लगा रखी है हम लोगों ने कि तुम ने decide करोगे rate तुम तो बस सिरफ इच्छा बताओ कि जी मैंने अपने share बेचने हैं किसको बेचने हैं नमन को बेचने हैं देन हमारे board of directors बैठेंगे वो decide करके बताएंगे कहता ऐसे यह जी रखुबीर जी आप ये share बेच दो उपर share 70 रुपे rate ले लो हाँ जी नमन जी ओके हैं नमन कहता 70 तो जाले है कहना जी देख लो 70 रुपे के उपर हम ये share transfer allow कर सकते हैं अगर 70 रुपे से नीचे लेता है तो फिर हम ये share transfer allow नहीं करतें बिल्कुल कर सकते हैं पैसा बेटा thousands of restrictions can be there ये सिर्फ मैंने एक restriction लगाई है अब मान लो तुमारी birthday party है तुमने वहाँ पर restriction लगा दिया कहता वो ही बंदा आए जिसके red color की shirt पहनी हो dress code है कहता मेरी birthday party का red shirt पहनी हो तो आए नहीं है तो ना आए नमन बाहर आकर खड़ा हुआ है कहता कहता ओ रुखबीर कहता मैं पहुंच गया था यार तेरा बंदा खड़ा है बाहर आने नहीं दे रहा कहता क्यों ही आने दे रहा है बात करा इससे तो उससे बात करा इससे बात कराई मालो रहू में ही हूँ वे बंदा तो आप अपने कहता लहा बात करा हो जरा है से मैं क्या बात करा देता हूं आपने कहता है कहता है नमन ले के आया या रेड़ शर्ट नहीं है तेरे पास कांदा या रेड़ शर्ट तो है कहता मैंने सोचा वाइड जाला अच्छी लगेगी कांदा नहीं यार सॉरी सौरी यार सौरी कहता यार मैं तेरा दोस्त हूँ कहता दोस्त क्या करेगा यार यहाँ पे सारी पार्टी का थीम भी गार देगा तू तो देखो आपने रिस्टिक्षन लगाई है न अब कोई बंदा कल को यह नमन बताता फिरे तुमारे कॉलेज में सब को काानब साला करता करता Whoo बलाया मुझे और वहां पे रैडश शर्ड के बारे में इसने रोला पा दिया मेरे वाइड पैनी हुय थी और अंदर नी आने निया इस बंडे ने मुझे तो मुझे बताओ कोई तेरी निंडा करेगा के नहीं करेगा बस ये बतादे बस तेरे कोई friends कहेंगे कि भी नमन ने गलत बात करी बता ये बता बस नमन ने नहीं रगुबीर ने कोई गलत बात करी तेरे कोई friends कहेंगे तुझे ये ये बता दे बस नहीं सर क्यों कि वो code of conduct है तो फिक follow करना पड़े तो क्या दिक्कत है इसमें कहता यार फिर तुम्हें बताया नहीं था कहना बक्यादा WhatsApp के उपर तेरे को invitation बेज जाता उसमें साफ तोर पे साला शुरू करते समय भी लिखा था end में भी लिखा हुआ था कि dress code is mandatory तो फिर तुझे ड्रेस कोड पूरी करके क्यों नहीं आया हाँ ये red shirt पहन के आये और तू पार्टी में गुसने ना दे लोग देख तेरी जान ले लेंगे कहता देख कितना गटिया आदमी है पहले लोगों को पार्टी पे बुलाता है फिर वहां से वापिस बेज देता है इसी लिए private company है वही restriction लगा सकते हो एक है तू जागरन करवाए ठीक है private party नहीं है जागरन किया है public के लिए खुला है यार गली में करवा रहा है तो अपने जागरन जनता आ रही है मत्था टेक रही है वहां पर यही वाली बात हुई तुमारे परिवारवालों ने रेड कलर के वह पहन रखें ठीक है लेकिन लोग आ रहे हैं कोई white में आ रहा है कोई yellow में आ रहा है किसी को रोक रहे हो नहीं ना तो पॉब्लिक लंगर लगाया यार क्या दिक्कत की बात है लंगर में restriction नहीं लगते public limited company is just like लंगर लंगर होता है वो और जो private company होती है that is just like private party और private party में restriction लगानी जायस होती है अधिक है हाँ जी नमन आप कुछ पूछ रहे थे कोई केसे बंदा चाह पी रहा थे क्रेटर्स होदा बोड मतलब पड़क ले बार company दे एक मिनट सिरफ प्लीज हाँ उन बोल बिटा थोड़ा जा सिलो हाँ कि अधिक है जो बी कंपनी के नाम बताओ पहले जो भी कंपनी के हम बात कर रहे हैं उस कंपनी का नाम बताओ जड़ा क्या लिख है मैंने नाम क्या रखा था उसका रमनिक लाल आगे क्या लिखा था spices आगे limited क्या लिखा था limited अरे limited लिखने का मतलब यही था कि तुम्हें चीक चीक के बताना कि भई company के अंदर members की liability limited है सुच समझ के invest करो शेर मार्किट में जब कभी इन्वेस्ट करते हैं mutual fund में कहीं invest करते हैं तुमने एक line पड़ी है जल्दी जल्दी में बोलते है investment in market mutual funds are subject to market risk subject to market risk यह line तो नमन अपनी फोटो तो दिखा दे या रहा है तो अब कहने की बात यह है कि मुझे आप यह वाली बात बताईए कि उसमें यह line लिखती है ना हमने तो disclaimer दे दिया यह वाली बात का कि investment in market investment in mutual fund are subject to market risk यह समझ के पैसे लगाओ यार share market में same way में हमने हमारी company के साथ deal करने वाले को disclaimer दे रखा है कि तुम जिसके साथ deal कर रहे हो जिसको उधार राशन दे रहे हो वो हमारी company कौन सी company है limited liability है बहुत हमारी इसका मतलब अगर तुम्हें अब भी है पसंद तो ठीक है हमारे से deal कर लो और अगर तुम्हें लगता है कि नहीं नहीं यह तो limited liability है मैं नहीं इसके साथ deal करना चाता क्योंकि इनकी तो liability limited है तो मत कर फिर इसलिए आप यह नहीं कह सकते कि उनके interest को law protect करेगा अब company का अगर business वाकई में डूब गया है को बिजनस जुरूर थोड़ी होता है बिजनस जुरूर थोड़ी होता है भी बंदा fraud करेगा तब ही डूबता है कई बार businessman सही होता है लेकिन business नहीं perform कर पाता भी business डूब लाल के पास अभी भी उस company के अंदर एक लाक शेयर पड़े हुए वो शेयर दस उरुपे का शेयर है तो दस लाक उरुपे उसका डूब रहे तो डूबने दो वो कहता उस तो सियाना था कि उसने in between क्या कर लिया अपना profit वगेरा book कर रखा है कि जब दस उरुपे का शेयर company क सो रुपया हुआ तो वो निकल गया जब फिर चाली रुपया आ गया तो उसने फिर खरीद लिया तो इसमें तो उसका दोश नहीं है ठीक है अजी कोई और नमन भी पूछ रहते कुछ कॉश्चन बेटा नमन भाटिया अज ड सुआ है नो सर ख्लीर है अच्छा अरग्यद आपने फिर गॉरफ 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 अज अवाद कम आरी है गौरब कि अभी आ रही है हाँ बिल्कुल आ रही है जो को रही है नहीं आवाज कट रही है बेटा प्रॉपर नहीं है एक मिनिट रुक में देखो इधर से बड़ा बड़ू के एक मिनिट रुक जा हाँ जी बोलके देखो इस नहीं बुच्छे नहीं नहीं जर्नल मीटिंग कोरम तो होते हैं मिनिमम नंबर ऑपर्संस इधर देखो यह वर्ड अभी मैंने बोला नहीं आप लोगों को लेकिन बता देता हूं कोरम का मतलब होता है मिनिमम नंबर ऑपर्संस मिनिमम नंबर ऑपर्संस टू ट्रांसेक्ट बिजनस ट्रांसेक्ट बिजनस बिजनस का मतलब होता है बातचीत कि मीटिंग के अंदर बिजनस कोड ट्रांसेक्ट बातचीत करने के लिए कम से कम कितने बंदे चाहिए उसको बोलते हैं कोरम अब मेरी बार सुनो एक कंपनी है मान लो उसके एक लाख मेंबर है या मान लो कुछ भी ले लो उस कंपनी के मान लो 500 मेंबर है यही ले लो कंपनी के पबली कंपनी है 500 मेंबर है मीटिंग बुला ली गई अरे मीटिंग के अंदर वहां पे पहुंचे चार बंदे बेटा तो मुझे बताओ चार बंदे पहुंच रहे हैं तो हम मान लें कि भी मेंबर्स आ गई है चार अर चार के आने से क्या होगा तो लो में इसमें बंदे स्पेसिफाई कियों हैं जो 500 हैं उनके कम से कम कितने आने चाहिए पांच जरूर आने चाहिए अगर चार बंदे आकर कुछ ट्रांसेक्ट करते हैं तो बेटा लॉ मान के चलेगा मीटिंग ही इन वैलिड है इन वैलिड इसलिए क्योंकि तुम्हारे यहां बंदे ही चार थे जबकि लॉप में लिखा हुए कि कम से कम कितने बंदे चीए पांच कहीं लिखा हुए पांच कहीं लिखा हुआ है 15 कहीं लिखा हुए 30 जो minimum लिखे हैं that is called quorum ये quorum है ठीक है ओके सर्थ और कोई बच्चा कुछ पूछना चाहता है most welcome अब बोलो अगर कंपनी के आउटसाइडर लाइविल्टी सब सेटल दसर तो भी वाइंडिंग अप में साड़े तीन साल लग जाते हैं सर नहीं नहीं बच्चे यह तुम इने आवरेज बोला है बिटा ऐसा नहीं है कि साड़े तीन साल ही लगते हैं आप यह लगा गए चलो क कोई कंपनी दस दिन में भी वाइंड आप हो जाती है कोई दो मिन्हें में हो जाती कोई छे मिन्हें में हो जाती कोई साल में हो जाती कोई दो साल में होगी कोई पांट साल में होगी यह तो डिपेंड करता है कि तुमारे अफेर्स कितने का सैटल अगर सब कुछ ऑन ट्रैक है तो जल्दी हो जाएगी यह तो हमने वैसे बताया इस पभ्री एंकरप्स थे यह तो 2016 से पहले की अब तो काफी हद तक position इंप्रूव हो गई है अब नहीं लगते साठे तीन साथ बढ़ अब अब यह भी साल सूल तो लगता ही होगा जिसको हम यह क्या रहे हैं हां जी बिटा कुछ और पोच रहे थे हां रगुबीर बोलो क्या है जिस 부분 इस Israel प्राइब सम गूगल करते हैं अमनेक है अ मेहिसके खंडा क्या में क्या किया एक प्राइस का प्राइस जो भी किसी भी चीज़ का प्राइस डेटर्माइन होता है उसके लिए एकनॉमिक्स काम करती है अब किसी शेयर के लिए अगर लोगों को उमीदे जादा है आपको लगता है जो लेने वाला है उसको यह उमीद है कि यह कंपनी और बड़िया प्राइस डेटर्माइन होता है शेयर मार्केट में जिस रेट पे लास्ट रेट पे जिस पे ट्रेडिंग हुई है ल्टीपी बोलते है लास्ट ट्रेड़ प्राइस वो करंट मार्केट प्राइस के रूप में शेयर शो होता है ओन दा स्टॉक एक्शेंग ठीक है लुट और उनगे एकशेंग के ऊपर डिवह रही है ना दोनों स्टॉक अक्षेंग पर खृदार बेचदार दोनों बैठें आथे तूझांब अर यह चीज़े इतनीक हो जादा जैसे वह कोता प्रफेक्ट कंपपिटिशन market कि उसमें prices में आप ज़ादा variations नहीं होती है almost same होते है prices तो उसमें कोई 10 पैसे 5 पैसे का difference अलग बात है otherwise कोई share अगर Reliance Industries Limited का share तुम अभी करके देख लो कि अगर Reliance Industries Limited का share Bombay Stock Exchange पे भी listed है और मान लीजिए वो किस पे listed है NSE पे भी listed है you just check the price कि भी हाँ जी क्या होगा इधर देखिए अभी दिखाते हैं आपको R.I.L. Share Price अब आप देखो इसको यह किस पे rate है अभी rate आ रहे है न यहाँ पे NSE लिखा हुआ है पुतर देख, NSE इधर देख रहे है यह NSE का rate है Reliance का 1995 रुपे 90 पैसे, got it 1995.90 This is the rate on NSE अब यहीं पे कहीं पे BSE का rate भी होगा BSE का code भी देख लेते हैं खोल लेते हैं, यह BSE का rate देखते हैं यह BSE की साइट पे ही चले गए हम ठीक है? तो वो भी तुम्हे rate बताएगा यह देखेगा यह देखो, यह कितना rate है? 1994.45 पैसे तो बराबर ही होता है वो जो कुछ पैसे वो तो बेटा जब दो दुकानों पे buyer अलग हैं, seller अलग लग हैं तो बेटा rate थोड़ा बहुत तो अलग होई सकता है ना? दुकाने हैं बेटा, मंडी हैं कि आलू भीक रहे हैं कहां पे एक NSE पे बिक रहे हैं, एक BSE पे बिक रहे हैं, तो बेटा, दोनों का rate कुछ अलग हो सकता है, क्या दिक्कत की बात है इसमें? ठीक है रखुवीर? हाँ जी बेटा, कोई और बच्चा कुछ पूछना चाहता है? चलो ठीक है फिर एक हमने डिसकास किया था हाँ हाँ पूली बिसकास किया था डिविडेंड पेले दो फोटो लेकिए आप नहीं आदि आवाज थो ना बंदे की फोटो से पता लग जाती है कि वो क्या बोल रहा है बंदा लिप पड़ लेता है कि भी हाँजी हे बोल रहा है clarity हो जाती है हां प्लीज बताइए जल्दी टाइम हो गया क्लास का हां जी सर एक dividend tax जो पे करना होता है company को वह आपने बोला कि इस साल से क्या जो शेर होल्डर है वो पे करता है dividend tax तो सर बीच में अभी मैंने कहीं पूरा था कि जो जो dividend distribution tax है वो cancel हो गए तो dividend पोटा रहा हो मैं यही सेम चीज़ तो बोली आपने जो मैंने बो ली आपको यह देखिए इदर मैंने क्या लिखा ? देखिए इसको इर देखिए इसके आपको यही बताया गया पेटा कि 2019 20 तक क्या था company used to pay corporate dividend tax but from 2021 यह देखिये ऊपर इधर 1920 लिखे है इधर 2021 लिखे है कि यूज ज़सी 2021 में अब कंपनी के ऊपर जो यहाँ पे corporate dividend tax लगता था वो खतम कर दिया गया है उसकी बजाए now it is taxable in the hands of shareholders पहले क्या था company corporate dividend tax दे देती थी shareholder के हाथों में this money used to be tax free उनके हाथों में tax free था क्योंकि company ने tax pay कर दिया लेकिन अभी क्या है company को corporate dividend tax pay करने की ज़रूरत नहीं है कौन tax pay करेगा it will be taxable in the hands of shareholders shareholder इसको tax pay करेंगे clear है मेरी बात इसका मतलब जो tax liability उसरोफ shift होई है पर tax है अभी बिल्कुल सरकार कुछ नहीं छोड़ती ठीक है ना सरकार छोड़के कहां जाएगी वो कहते घोड़ा घास के साथ दोस्ती करके कहां जाएगा बॉस ठीक है टेक्स तो सरकार ने one or the other way लेना ही लेना है वो तो सिरफ burden shift किया है यह पहले company के उपर था now it is on the individual shareholders जो shareholders है उनके हाथों में ठीक है कि इस सर ठीक है कोई और बच्चा को डाउट्स लेना चाहता है तो जल्दी ले सकता है नहीं तो फिर में इस टाइम हाऊ सर अ एक बजे ओके ठीक है चल थैंक यू बच्चो टेक कियर अल्दा बेस